सत्तर और अस्सी के दशक की एक एक्ट्रेस जिन्होंने हिंदी सिनेमा में ग्लैमर्स और बोल्ड सीन का ऐसा तड़का लगाया कि उनकी हर फिल्म सुपरहिट हो ही जाती थी, जिनकी डिमांड उस दौर में इतनी बढ़ गई थी कि हर कोई उनको अपनी फिल्म में लेना चाहता था। बोल्ड, ब्यूटीफुल और स्टाइलिश एक्टर जो टाइम्स मैगजीन पर आने वाली पहली भारतीय अभिनेत्री थी। क्या आप जानते हैं करियर के उतार चढ़ाव और प्यार में मिले धोखों के कारण ये मेंटली डिस्टर्ब भी हो गई थी और इन्हें एक साजिश के तहत अमेरिका में एक पागल अस्पताल में एडमिट करवा दिया गया था। क्या आप जानते हैं इस अभिनेत्री ने अमिताभ बच्चन के साथ साथ बॉलीवुड के कई अभिनेताओं पर जासूसी और जान से मारने के आरोप भी लगाए थे, जिससे बॉलीवुड में खलबली मच गई थी। तो क्या आप जानते हैं इनकी मृत्यु ऐसे तरीके से हुई जहां इनकी लाश तीन दिन तक कमरे में सड़ती रही और उसे कीड़े मकोड़े तक खा गए थे और उनका अंतिम संस्कार जब हुआ तो बॉलीवुड से कोई भी नहीं आया था। कहानी है एक्ट्रेस Parveen Bobby की, मगर सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Parveen Bobby का जन्म गुजरात के मुस्लिम परिवार में हुआ था। परवीन ने अपने शहर में अपनी पढ़ाई की शुरुआत की, फिर अहमदाबाद के सेंट सेवियर स्कूल से अपनी एमए इंग्लिश पूरी की। उनके पूर्वज बॉबी राजवंश के हिस्सा थे, मतलब कि बॉबी राजघराने से ताल्लुक़ रखती थी। वह अपने माता पिता की इकलौती संतान थी, जो माँ बाप की शादी के चौदह सालों बाद पैदा हुई थी। पर जब परवीन दस वर्ष की हुई, उनके पिता का देहांत हो गया और वह बिल्कुल अकेली हो गई। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत तेईस साल की उम्र में मॉडलिंग से की। सबसे पहले उनकी नज़र पड़ी निर्माता निर्देशक बी आर इशारा की, जो उस समय के मशहूर डायरेक्टर हुआ करते थे। उस समय Parveen Bobby मिनी स्कर्ट में सिगरेट के कश लगा रही थी जब निर्माता की उन पर नज़र पड़ी थी। उनकी खूबसूरती और उनके स्टाइल को देखकर उन्होंने परवीन को फिल्म ऑफर कर दी और परवीन ने ऑफर एक्सेप्ट भी कर लिया। इस तरह से उनके बॉलीवुड करियर की शुरुआत हो गई। फिल्म थी चरित्र और उस समय उनके हीरो थे सलीम दुरानी। फिल्म तो फ्लॉप हो गई, पर स्क्रीन पर उनके अंदाज के सभी दीवाने हो गए, चाहे निर्माता हो या निर्देशक, इनको अपनी फिल्म में लेना चाहता था। उस समय Parveen Bobby दीवानी थी विलन का रोल करने वाले अभिनेता डैनी की, जो उस समय इनके सबसे पॉपुलर लवर हुआ करते थे। पर उनके साथ ये रिश्ता ज़्यादा देर तक नहीं चला और उनका रिश्ता टूट गया। Parveen Bobby मायूसी के साथ उनसे अलग हो गई और अपने करियर पर ध्यान देने लगी। इसके बाद इनकी फिल्म 1974 में मजबूर आई, जो इनकी पहली सुपरहिट फिल्म रही। इस फिल्म में इनके हीरो थे अमिताभ बच्चन। 1975 में Parveen Bobby की दूसरी फिल्म अमिताभ बच्चन के साथ ही आई। फिल्म का नाम था दीवार। इस फिल्म में परवीन के बोल्ड किरदार को काफ़ी पसंद किया गया। इसके बाद परवीन ने 1977 में मनमोहन देसाई की फिल्म की। फिल्म थी अमर अकबर एंथनी और शशि कपूर के साथ काला पत्थर और सुहाग जैसी सुपरहिट फिल्म में भी काम किया। 1981 में Parveen Bobby ने क्रांति और कालिया जैसी सुपर डुपर हिट फिल्में भी दी। इसके बाद इन्होंने नमक हलाल जैसी फिल्म करके अपनी अलग पहचान बना ली। इन्होंने बॉलीवुड एक्ट्रेस को दिखाया कि बोल्ड और ग्लैमर्स कैसे दिखा जाता है। इन्होंने इंडस्ट्री से सूट और साड़ी के चलन को भी बदल दिया था।
ये इंडिया के साथ साथ विदेश में भी पॉपुलर हो चुकी थी। 1976 में ये टाइम्स मैगजीन पर छपने वाली पहली भारतीय अदाकारा थी। इसके बाद 1983 में वह समय आया जब ये अभिनेत्री फिल्म इंडस्ट्री से ही गायब हो गई और अमेरिका में जाकर इंटीरियर डिजाइनर का कोर्स करने लगी। वजह थी इनकी मेंटल हेल्थ, इनको ज़िंदगी में मिले धोखे और इनको अंडरवर्ल्ड से धमकियां मिल रही थी, जिसकी वजह से इनकी दिमागी हालत और ख़राब होती गई। और कहा जाता है कि एक बार एयरपोर्ट पर अधिकारियों ने उनकी पहचान पूछी तो वह खुद को ही भूल गई, वह खुद का नाम भी नहीं बता पाई। उन्हें हथकड़ी लगाकर पागलखाने में भेज दिया गया। तब इंडियन एम्बेसी ने उनकी मदद की और इस मामले को सॉल्व करवाया, लेकिन तब तक यह साफ हो गया था कि परवीन बॉबी को पैरानॉइड सिम्टम्स नाम की एक दिमागी बीमारी है। इस बीमारी में इंसान अपनी पहचान भूलकर अलग ज़िंदगी में जीना शुरू कर देता है, वह अपने दिमाग में बनाई ज़िंदगी में जीना शुरू कर देता है। लेकिन परवीन बॉबी ने अपनी इस बीमारी को कभी एक्सेप्ट नहीं किया। छः साल बाद 1989 में वह इंडिया वापस आ गई और आते ही उन्होंने अमिताभ बच्चन पर इल्ज़ामों की झड़ी लगा दी और उन्होंने अमिताभ पर केस भी कर दिया। कहा यह जाता है कि उसने कहा कि अमिताभ बच्चन मुझे जान से मार देगा। यह बयान उन्होंने कोर्ट में भी दिए। तब कोर्ट ने उनसे सबूत मांगे, पर उनके पास कोई सबूत नहीं था क्योंकि वह मानसिक रूप से बीमार थी। 1989 में उन्होंने टाइम्स मैगजीन में दिए एक इंटरव्यू में कहा था कि अमिताभ बच्चन एक बहुत बड़ा गैंगस्टर है। उन्होंने मुझे किडनैप करके एक अलग टापू पर रखा और उन्होंने मेरे कान के पीछे ऑपरेशन करके ट्रांसमीटर लगा दिया, जिस वजह से हर वक्त वह मुझे सुनते रहते हैं और उनको हमेशा यही लगता रहता था कि कोई उनको मार देगा। इसलिए वह हमेशा मीडिया और अपने दोस्तों से दूर रहती थी। अगर मिलती भी थी तो अपने फ्लैट पर ही मिलती थी और हर बात को रिकॉर्ड करती थी। अपने साथ वह एक ट्रांसमीटर रखती थी जिससे वह अपनी चीज़ों को रिकॉर्ड कर सके। टेलीफोन पर भी बात करते समय वह कहती थी कि आपकी कॉल रिकॉर्डिंग पर है, इसलिए सोच समझ कर ही बोलिएगा। डेट टाइम सब कुछ नोटिस करती थी। मौत के कुछ दिन पहले उन्होंने क्रिसमस डिनर किया था जिसमें सात मेहमान आए थे, जिनके नाम भी उन्होंने रिकॉर्ड करके रखे हुए थे। यह रिकॉर्डिंग आज भी मुंबई पुलिस के पास सेफ पड़ी है। परवीन बॉबी के दीवानों की लिस्ट बहुत लंबी है। सबसे पहला नाम आता है बॉब क्रिस्टो का, जो कि ऑस्ट्रेलिया के वासी थे और परवीन बॉबी की दीवानगी के चलते मुंबई में आकर बस गए थे। वो बॉबी के इतने बड़े दीवाने थे कि हर वक्त उनके बारे में ही सोचते रहते थे, पर परवीन बॉबी का साथ उनको कभी नहीं मिला। इनकी ज़िंदगी में तीन लोगों ने अपना घर बनाया, पर किसी के साथ भी वह अपना घर नहीं बसा पाई। सबसे पहले थे डैनी, जिन्हें बॉबी के दिल पर तो घर बनाया पर उनका घर नहीं बसा पाए। दूसरे थे अमिताभ बच्चन, जो पहले से ही शादीशुदा थे, इसलिए वह बॉबी के नहीं हो पाए। इसके बाद बॉबी का नाम कबीर बेदी के साथ जोड़ा गया। ये दोनों बहुत करीब आ गए थे और लिव इन रिलेशनशिप में भी रहने लग गए थे। लेकिन कबीर बेदी भी शादीशुदा थे, इसलिए वह भी बॉबी को छोड़कर चले गए। और आखिरी नाम आता है महेश भट्ट का, जो इनकी लाइफ में सबसे लंबे समय तक रहे। बॉबी का महेश भट्ट के साथ गहरा रिश्ता था। इन दोनों के संबंध इतने गहरे थे कि महेश भट्ट ने बॉबी के लिए अपनी पहली बीवी को भी छोड़ दिया था।
महेश भट्ट ने एक इंटरव्यू में बताया था कि जिस दिन बॉबी की मृत्यु हुई उस दिन मुझे एहसास हुआ कि बॉबी मेरी यादों में हमेशा जिंदा रहेगी। परवीन का पागलपन एक पुरानी कहानी है और शायद ही कोई इसे समझ सकता है कि एक पागल व्यक्ति कैसा महसूस करता है। महेश भट्ट ने बताया कि एक दिन वह बॉबी से मिलने उनके घर गए तो उनकी मां ने कहा, देखो मेरी बेटी किस तरह की हरकतें कर रही है। जब महेश भट्ट ने कमरे में झांक कर देखा तो बॉबी कोने में बैठी चाकू लेकर रो रही थी। महेश भट्ट ने पूछा, परवीन ये क्या है? तो बॉबी ने कहा कि कोई मुझे मारना चाहता है, यहाँ पर कोई अदृश्य चीज़ है जो मुझे मारने आई है। इन बातों को सुनकर महेश भट्ट बहुत हैरान और परेशान हो गए। 1982 में महेश भट्ट ने एक मूवी की कहानी लिखी। फिल्म का नाम था अर्थ। यह कहानी महेश और परवीन के प्यार की कहानी पर आधारित थी। बाद में सन 2006 में इन्होंने इसी कहानी को फिर से दोहराया। फिल्म का नाम था वो लम्हे। यह मूवी भी महेश भट्ट और प्रवीण बॉबी की प्रेम कहानी को दर्शाती है। कहा तो ये भी जाता है कि महेश भट्ट और प्रवीण बॉबी का नाकामयाब प्यार ही उनकी मौत का कारण बना। इसी कारण वह अकेली और अशांत रहा करती थी। इसी कारण उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री से भी मुख मोड़ लिया था और कभी भी शादी ना करने का फैसला लिया था। जिंदगी भर सच्चे प्यार को तरसने वाली बॉबी 22 जनवरी 2005 को इस दुनिया को अलविदा कह गई और अलविदा भी ऐसे कहा कि किसी को पता भी नहीं चला। अकेलेपन और खालीपन में ही वह इस दुनिया को अलविदा कह गई। दूध की बोतल और अखबार उनके फ्लैट के बाहर दो दिन तक पड़े रहे। जब इसकी नज़र उनके पड़ोसियों पर पड़ी, उस समय उनके घर से बदबू भी आ रही थी, तो पड़ोसियों ने पुलिस को इन्फॉर्म किया। पुलिस ने आकर जब दरवाज़ा तोड़ा तो परवीन बॉबी की लाश पड़ी हुई थी। परवीन की मौत का कारण था किडनी और मल्टीपल ऑर्गन फेलियर। यह भी बताया जाता है कि परवीन बॉबी को डायबिटीज और पैर की बीमारी थी, जिस वजह से वह चल फिर नहीं सकती थी। आखिरकार उन्होंने बंद कमरे में ही अपना दम तोड़ दिया। कहा जाता है कि उनकी लाश दो दिन पुरानी हो चुकी थी, इसलिए उनकी मौत 20 जनवरी को ही हो गई थी। यूं तो परवीन मुस्लिम थी, लेकिन बाद में उन्होंने क्रिश्चियन धर्म अपना लिया था। परवीन बॉबी मरते मरते भी कई लोगों का भला कर गई। उन्होंने अपनी 80% प्रॉपर्टी गरीबों में दान कर दी थी। एक खूबसूरत और मशहूर अदाकारा का यूं देहांत हो जाना काफ़ी दुखदाई था। यह एक फिल्म इंडस्ट्री का सच है जो चढ़ते सूरज को सलाम करते हैं और ढलते को कोई नहीं पूछता, तो उसके पास मृत्यु के समय कोई नहीं था। हम सलाम करते हैं इस बेहतरीन कलाकारा को, परवीन बॉबी, जिन्होंने भारतीय एक्टर्स के तौर तरीके और बॉलीवुड के स्टाइल को बदल के रख दिया था। तो दोस्तों, आपको आज की हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।